ये विजुल्स आप देख रहे हैं ये विजुल्स हैं सत्वारी से सत्वारी चोंग की बात करें उससे सो मिटर आगे चले जाएं तो यहाँ पर सब्जी मंडी है फ्रूट मंडी है जहाँ पर बीती रात लगबग डेड़ बजे दो बजे के आज पास जो है वो आग लगती है और सब कुछ जलकर राख हो जाता है वीजुल साब देखने के अभी भी आग लगी हुई है और रात के डेड़ दो बजे के आज पास जो है यह आग लगती है और एक बार बताना चाहूंगा कि कितना नुकसान जो है वो यहाँ पर हुआ है तस्वीरे आपके सामने है इसके अलावाद तीन दुकाने और हैं जहाँ पर आग ने जो है अपना कहर भर पाया और सुखट बात यह है कि देर रात का समय था जानी नुकसान नहीं हुआ यहाँ पर नहीं थे लोग लेकिन आप नीचे देख सकते हैं पूरा फूरूट हाला कि रमजान का महीना चल रहा है नवरात्रे चल रहे हैं तो आप खुद देखिए तस्वीरों में कितना नुकसान इनका जो है वो हुआ है और सब कुछ सब कुछ जलकर राक हो गया और मैक्सिमम फूर्ट फूर्ट्स वालों की बात करें तो रमजान के चलते नवरात्रों के चलते नवरात्रों में फास्ट रखे होते हैं रमजान के चलते नवरात्रों के चलते जो है फूर्ट्स जादा लोग डलवाते हैं कि ताकि लोग जो है वो जातस जादा यहां पर आएं और ख्रीधारी करें लेकिन किसे क्या मालुम था कि देर रात को आग लगने से सब कुछ तबाह हो जाएगा लगभग ये रात के डेर दो बजे की गटना है और सब कुछ जल कर राख हो गया है काफी नुकसान जो है वो यहाँ पर हुआ है और अभी भी आप देखिए तस्वीरों में किस तरीके से रात को आग लगती है तीन दुकाने इसकी चपेड में आती है जितनी भी डेरी है यहाँ पर समान पड़ा हुआ था सब कुछ जल कर राख हो जाता है सर लगबग डेर्वजे के आसपास आग यहां लगती है कितना नुकसान यहाँ पर लोगों का हुआ है क्योंकि रमजान चल रहे है नवरातरे चल रहे है मैक्सिम जो जितने भी यहां पर एड़ी वाले है जादा जादा फूट डलवाता है कि लोग लेते हैं कितने अखसान हुआ है अबी तक कोई नेता या कोई कार्पेटर को पूछने है कि आखिरकार हुआ किया करेंगे आपकी मदद तो अभी तसीलार साहब आए थे और पटवारी साहब आए हुए हूं बनाके लेगे अस्टिमेंट बोलते कोई बाद नहीं हम आपकी मदद करेंगे क्या वजह फिलहाल देखने को मिल रही है किन वज़ाव से आग लगी शॉट सरकुट हुआ है क्या हुआ है फॉजजा भी सामियाई घरीबों के किसमत ही खराव है सर क्या करें पहले करो ना कानने डाल दी आपी अब है कॉल पढ़ गया किया क्या क्या गरे से कितने बाले ल काम शुरूरू हो जाए बचारों का कोई मिल जाए सरकार की तरफ से करें कुछ तो फिर हो जाए क्रीब होगा मैं दिखाना चाहूंगा अंदर के भी विजूल साथ को कि किस तरह से नुकसान जो है भारी हुआ है और अभी भी आप देखिए कि का नुकसान बहुत जादा है सोला रेडियां यहां पर थी अभी भी आप देखिए की यह दूखों का पहाड जो इन पर टूटा है देर रात डेड़ बजे के आस पास आग लगती है अब वज़ा उसकी शौर्ट सरकिट है यह क्या है यह तो खेर मालूम चल जाएगा लेकिन सोला रेडियां जो है वो प्रूट मंडी की है और आप नीचे देख सकते हैं कि जहां तक आपकी नजर जाती है वहां तक सब कुछ सब कुछ जलका राख हो गया है कि अधर कितने बजे के आस पास आग लगी है कि नक्सान होगया यहां पर कोई कम सकाम भी यह 10 पंद्र लाक कर दो नक्सान होगया एक नव्रातरा चल रहे हैं वपसर रमशान चल रहे हैं तो लोग जादा जादा फूट डालते हैं कि अभी तक कोई नेता कार्पेटर पूछना है आप से जूड़ी इसमें से प्रेंट निकला तरपाल पे वो तायर टूडगे थी गिर गे नीचे तरपाल में लगी और दो बजे आग लगना स्टार्ट हुई और दो बजके पंदरा मिंटर पर यह सब सवा अवा तेज चल रही थी उसके कारण आज आग एकदम से फैल दूपान चल रहा था और एच्छोस आप मोके पर आये डिसी साहब आय थे घंकल की गाड़ी कितने में पहुंचे थे मोके सब्सक्राइब करेंगे लेकिन आप अपनी जान के खत्रे में मतने दाला तो इसलिए हम पीच्छे अड़के सर बहुत बहुत आग थी हमार पास वीडियो भी है उस आख के जैसे कि किसी बिल्डिंग को आग लगी होती जैसे अगर वीडियो पढ़ा हमारे वीवर दिखना कि आखिर कार यह कुछ वीजूल्स हैं हम चाहेंगे दिखाने को कि यह आखिर कार रात का मंदर किया था तो मैं चाहूंगा यह वीजूल्स आप मारे चालन के मादिन सब देखें तो काफी ब्याने कार थी आप अभी भी देख सकते हैं और जो यहां के कंसर्निंग ऐसे उच्छो थे उन्होंने इनको कहा कि आप दूर रहिए माल का नुक्सान तो हो गया जानी नुक्सान हमें नहीं चाहिए तो आप बेफिकर रहिए आपको मुआफ़ा मिल जाएगा तो और यह विजुल साफ साफ तो और देखिए तो यह विजुल साफ देख सकते हैं कि कितना नुक्सान यहां पर हुआ है सब कुछ जलकर राख हो चुका है और यह फ्रूट मंडी की तस्वीर हैं और नुक्सान आप देखि कितना जादा हुआ है तो ये तस्वीरें आप देख सकते हो कि कितना नुक्सान हुआ अभी भी अभी भी आग बुजी नहीं है अभी भी आप देख सकते हैं कि 10 से 15 लाख का नुक्सान जो है वो यहां हुआ है जितने फुरूट सबजीयां सब जलकर राख होगी जो इनकी रेडियां थी वो भी जल चुकी है पहले करोना काल में जो मार उसके बाद मुना काल की मार और कहीं न कहीं इतना नुक्सान इनका हुआ पर आप से बात करेंगे कितना नुक्सान हुआ है करें वेना कल मंटी से उदार माल आए था एक लाग भीस घारवे का रंजान के मीना चर रहा नवरात्र चर रहे हैं उसकी बसे मिदार माल लाया साम अमनीज के पैसे देँगे उससारा माल जलकर राक होगे पास देंगे पैसे आप आपी समय दार बाद चुड बचे कैसे कुछ आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि कितना नुक्सान हुआ है और तमाम लोग जानते हैं करूना काल के चलते पिछले साल हुआ कितना नुक्सान हुआ अभी भी आप देख yogurt कुछ भी कुछ भी नहीं बचा उर की से कहा कि कल मंधी जाकर उदार समान लाया था कि आज कुछ शार पैसे कमाएंगे और इनको पैसे दे देंगे रमजान का महीना चल रहा है और जब रमजान का महीना चल रहा हो या फिर नवरातरे चल रहे हो तो जो समान डलवाया जाता है उससे डबल समान ने डलवाया ताकि यही समय है और इस समय में हम कोशिश करें कि हमारे पास फ्रूट सबजियां जादा से जादा हो और लोग यहां खरीदारी करने आएं तो यह बहुत बड़ा नुक्साना है हम भी अपने चैनल के मादियम से यही कहना चाहेंगे कि सरकार को इनके साथ इस समय दुक की गड़ी में ख़ड़ा होना चाहिए और जो मुआफ़े की उमीद यह कर रहे हैं इनको मुआफ़ा जो है वो मिलना चाहिए तो यह फिलाल यह तस्वीरे आप सब कुछ जलकर राक हो गया है शायद कुछ सबजियां बची हैं जो इसी राक से निकाल कर साइड पे रखी हैं लेकिन जिस तरीके से नों बताया मैं आपको बता दू वो खंबा जिस पर इन्होंने कहा कि शाच सरकर जहां से आग फैली है वो खंबा भी आपको बताता हूँ कि आखिरकार आग कहां से फैली कहां से शुरुवात हुई तो ये सब कुछ सब कुछ जल कर तबाह हो गया देरात का समय था लगबग देड़ बजे के आस पास अभी भी आग यहां पर आप देखिए कितनी लगी है और ये वो खंबा है ये आप तस्वीरों में देखिए ये वो खंबा है ये वो पॉल है जिसके बारे में यहां के लोगों ने बताया कि यहां से आग पकड़ी गई है यहां से शाट सरकड़ होता है और तरपाल होते हैं नीचे तरपाल में आग लगती है हवा तेज होने के कारण आग अपना तांडब करना शुरू कर देती है और उसके बाद आग को काबू पाना मुश्किल हो जाता है आग लगबग डेड़ बज़े के आसपास रात को लगती है दमकल की गाड़ी हैं हाँ पर पहुँचती है और कितना जादा नुकसान इनका हुआ है तीन दुकाने इनकी चुपेड में आई है दस से पंद्रा लाग का नुकसान जो है वो हुआ है तीन दुकाने सोला रेडियां और एक उमीद की निगा लगा कर बैठे हैं कि कब इनको कुछ मुआफ़ा मिलेगा ताकि गुजर बसर जो है वो अपना कर सके हम भी यहीं मीद करते हैं कि सरकार जो है वो इनको कुछ नो कुछ मुआफ़ा जुरूर दे क्योंकि पिछले साल करोना काल की मार रही अभी नवरातरास और रमजान के चलते इन्होंने उधार फुरूट और सबजियां लेकर माल डलवाया डबल माल डलवाया कि चलो त्योहारों का सिजन चल रहा है नवरातरास रमजान चल रहे हैं जादा लोग ख्रीदारी करने आएंगे और इन्हें क्या पता था कि रात को शॉर्ट सरक्ट होने की वज़ए से आग लग जाएगी और कुछ ही घंटों में सब कुछ जल कर तबाह हो जाएगा तो मैं यही पील करता हूँ अपने चनल के मादल से कि इन सब को इनका मुआफ़ा दिया जाए क्योंकि आगे एक तरफ करोना की मार के कारण सब की कमर तूटी है और दूसी तरफ जब इस तरह के हाथ से पेश आते है तो इनसान दोबारा से अपने पैरो पर उठना उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है अभी भी आपकी लपते हैं लोग परशान हैं चिंतित हैं गुहार एक ही लगाई जा रही है कि इनको इनकी भरपाई मिले इनका जो नुकसान हुआ है कि दोबारा से एक बार या अपनी जिंदगी पर एक बार दोबारा से पहले खड़े हो जाएं जिस तरह पहले चलती थी हम भी ही उमीद करते हैं कि सरकार मुहाफ़ा इनको जुरूर देगी और दोबारा से इनके चैरों पर जो है मुस्कान देखने को मिलेगी तमाम अपनेटिस के लिए जुड़े बहुएसस के साथ शाम जी साराल गतरी बहुएसस के लिए